तो चले बच्छो आज गोड़ी में बात करते हैं काईरल कार्बन के बारे में काईरल कार्बन को आपको सब कुछ बताऊंगा ट्रिक बताऊंगा सारी मतलब हर एक पॉइंट किलियर करेंगे वीडियो आपको पुरा देखना मेरी घंटे आपको कभी भी इसमें डाउट नहीं the carbon which is bonded to four different items जो चारो चारो अलग अलग अटम्स या अलग अलग ग्रूप अटम्स है ऐसे कार्बन क्या बोलते हैं कार्बन या अस्यमेट्रिक कार्बन अस्यमेट्री बतला जिसमेट्री ना हो विदाउट सिमेट्री अब इसके बाद जो बहुत इंपोटेंट पॉइंट है व अब हिए अब यहां पर इमने एक्जेमपल यह जैसे यह कार्बन है इसमें आप देख सकते चार बॉन्ड बना रखें इसमें चारो अलग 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 अटम से बढ़ा है और चारो चारो सिंगल बोन्ड भाई ए बी सीडी चारो अलग अटम तो यह के आओगे आपका अब यह आपको थुड़ते ध्यान समझना है अगर आप बीचे मीर मान लो अच्छा जिस मोलेकुल के अंदर कार्वन होगा ऐसे मोलेकुल को क्या बोलें कार्यल मोलेकुल बोल सकते हैं जिसमें सिमेट्री ना अगर आप इसकी मेज देखोगे आपको पता ही मिरर में क्या कि अधाक इसके उपर रखागे मतला इस पूरे पुढ़ तो इसकी मेज कैसी होगी यह इसकी मॉलेकुल की चुमेज़े मेज ए गासी 9 इंपोसिवल मेर मेर इसका मतलब क्या अब इसके पर डखाग रखोगे तो इसके सार्द सूपर नहीं होगा यह थी से वोल्था नहीं हो कारई के लिए क्धिम अब के सफस्पर इंपोस नहीं बाइया इन ये तो चीज एक सार हो जाहेगे लेकिन छो काईद ग्याय होगी जसे मे वं गया तो याद रखना है नोन सूपर इंपोजिबल इमेज होगी बिल्कुल आपका पॉइंट किलिर कर देए भी आप इसके बाद बच्छों मैं आपको ता तो कुछ कोश्चन कर दे रहा हूं कोश्चन करने बाद आपके साइड आउट किलिर जाएंगे कोश्चन बिल्कुल अच् यह मिथाईल यया कलोरीन ब्रोमिन तो यह का का काईरल यह नहीं क्या कार्वन इस वास इसमें देख इसमें कार्मिन कौन कौन से अगर आप इसे देखोगे इस पर तीन है रग्रिश्त आचे तो घ्र लिक्त रखन इपको इस तरने एक जैसे आपीरल नहीं और अपका और ऐ अज़े हो गया और यहां पर है इच को आशे के लिख सकते हो और ऐसे तो स्कार्वनिक्स किसके यह पुरा जो कार्वन की साथ है तो कह दो कार्वन सी टू और एच कितने बच्चो तीन और दो पांच है इथाई लेन तो यह भी काइरल आपका देख लोगा एक इथाई लोगा ब्रोमिन अब इसके बाद हमारे जो सबसे इंपोर्टेंट सबसे ज्यादा डिफिकल्ट भी लगता है तो इसको यह बाद आपके साइड आपके द लिए देखते हैं इसके साथ उपपर के जू ग मैंने फिर आप देखा हूं से लिए सबसे तो यह क्या आपका काईरल हो गया वाला अब बचा लास्ट वाला इसके लिए चेक करते हैं सबसे पहले सी उपपर है लगा हुआ है यहां पर हो गया निच्छे ओच हो गया अच्छा इस साइड देखोगे तो क्या है पुरख पुरख गुरूप जुड़ा है सी ओच यह जु टू और थिरी ओक्सियन है ती नहीं क्या है ओक्सियन बैद देखो एक दो और ती तो आप देख सकते चरफ चरफ गुरूप अलगे तो यह भी क्या आपका क्या हो काईरल है तो इस साइड आउट आपका की लिए चुका हो गया इस वीडियो के थिरू बच्चों मिलते है न क्यां मुझे कमें स्क्राइब मुझे लुब बताएं बाइ